धोनी जैसी कहानी रेलवे में टीटी, लेकिन चीन में लहरा दिया भारत का तिरंगा। कौन है पारूल चौधरी, जिन्होंने 10 सेकंड में रोमांचक तरीके से पलट दिया मैच? गन्ने के खेत में लगाती थी दौड़, पढ़ लिख कर बनना चाहती थी डीएसपी। चीन की धरती पर ऐसी दौड़ी कि दुनिया देखती रह गई। पूरा देश देने लगा बधाई, खुशी से योगी की आंखें भर आई। पिता ने सिखाया था संघर्ष, बेटी की कामयाबी ने पिता के संघर्षों का इनाम दे दिया। इसलिए हमें बचपन से कछुए और खरगोश की कहानी सुनाई जाती है। हमें पढ़ाया जाता है slow and steady wins the race, यानी अगर हम लक्ष्य पर फोकस करेंगे तो हम अपना रेस जीत सकते हैं। और अगर आपको इसका सबसे अच्छा उदाहरण देखना और समझना है तो आप asian games में पारूल चौधरी की रेस को जरूर देखें और समझें। पारूल चौधरी ने मंगलवार को एशियाई खेलों में 5000 मीटर दौड़ में gold मेडल जीतकर इतिहास रच दिया। ये मौजूदा एशियाई खेलों में पारूल का दूसरा पदक था। इससे पहले उन्होंने सोमवार को ही महिलाओं की 3000 मीटर की स्टीपल चेज प्रतिस्पर्धा में रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता था। पारूल चौधरी ने महिलाओं की 5000 मीटर दौड़ में शानदार प्रदर्शन किया और जापान की रिरिका हिरोनिका को पीछे छोड़ दिया। पारूल ने करीब 15 मिनट 14 सेकंड का वक्त लिया। वहीं जापान की रिरिका ने सिल्वर मेडल हासिल किया। बता दें कि asian games 2023 में पारूल चौधरी का ये दूसरा मेडल था। इससे पहले सोमवार को 2 अक्टूबर को उन्होंने 3000 मीटर स्टीपल चेज कंपटीशन में सिल्वर मेडल अपने नाम किया था। पारूल यूपी पुलिस में काम करती हैं। बचपन से ही डीएसपी बनने का शौक था। डिपार्टमेंट के अधिकारियों से मिली तो वादा किया गया कि अगर gold मेडल जीत कर आई तो डीएसपी बना दी जाएंगी। ट्रैक पर दौड़ते हुए यही बात पारूल के मन में बार बार चल रही थी। पारूल चौधरी ने अपने पिता किशन लाल चौधरी के कहने पर दौड़ना शुरू किया। हालांकि किशन लाल को भी नहीं पता था कि उन्होंने पारूल को स्कूल में स्पोर्ट्स मीट में दौड़ने के लिए क्यों कहा था। उनके दिमाग में बस एक ख्याल आया और उन्होंने कह दिया। इसके अलावा एक समय ऐसा भी था जब पारूल गन्ने के खेत में दौड़ा करती थी। वहीं अब वो इंटरनेशनल लेवल पर भारत का नाम रोशन कर रही हैं। हालांकि asian games में पारूल एक वक्त काफी पिछड़ चुकी थी। जापान के एथलीट रिरिका हिरोनका बहुत आगे निकल चुकी थी, लेकिन जब रेस खत्म होने वाली थी तब कमाल हो गया। पारुल आखिरी 100 मीटर में दूसरे नंबर पर आ चुकी थी और रिरिका पहले स्थान पर दौड़ रही थी। इसी बीच रेस के आखिरी 10 सेकंड में पारुल ने इतना जोर लगाया और इतनी तेज दौड़ी कि जापान की धावक रिरिका को अंदाजा भी नहीं हुआ कि वो पिछड़ गई हैं और पारुल ने इस तरह gold मेडल पर कब्जा कर लिया। पारुल के पिता कृष्णपाल सिंह एक किसान हैं। मेरठ में 15 अप्रैल उन्नीस सौ पचानवे को पारुल का जन्म हुआ। मेरठ के दौरला क्षेत्र में एकमात्र गांव में पारूल चौधरी का परिवार रहता है। पारुल के चार भाई बहन हैं और वो अपने भाई बहनों में तीसरे नंबर पर हैं। पारुल की मां राजेश देवी हाउसवाइफ हैं। पारुल के अलावा उनकी बड़ी बहन भी खेलों में रुचि रखती हैं। पारुल की बड़ी बहन को स्पोर्ट्स कोटे से सरकारी नौकरी मिल गई। पारुल के gold मेडल जीतने की खबर मेरठ में पहुंची तो लोग खुशी से झूम उठे। उधर गांव में पारूल चौधरी के घर पर परिजनों को बधाई देने वालों का तांता लग गया। बताया गया कि गांव में एक दूसरे को मिठाई खिलाकर लोग खुशी मना रहे हैं। वैसे गांव की इस बेटी की उपलब्धि पर आप उन्हें कैसे बधाई देंगे, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।